हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत और आपको आइडिया है कि फोर्थ ऑफ जून का जो डेट है वो काफ़ी स्पेशल डेट है। क्यों? क्योंकि ये once in a five year आता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि लोकसभा का जो इलेक्शन सात चरणों में हुआ है उस सब का रिजल्ट आने वाला है फोर्थ ऑफ जून को, और उस दिन हमारा मार्केट ओपन है तो मार्केट में भरपूर वॉलेटिलिटी रहेगा और उस वॉलेटिलिटी का हम कैसे बेनिफिट ले सकते हैं, इसी के लिए हमने इलेक्शन डे स्ट्रेटजी लेके आए हैं। और इस दिन क्या स्ट्रेटजी आपको तैयार करना है ये मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहा हूं। अब ये अभी हम इतना जल्दी क्यों डिस्कस करें, क्योंकि यहाँ पे जो भी स्ट्रेटजी बनता है सारे स्ट्रेटजी का इंप्लीमेंटेशन हमें फोर्थ ऑफ जून को नहीं करना है। कुछ स्ट्रेटजी का implementation after exit poll third of June को भी करना है और कुछ का एग्जिट पोल आने से पहले यानी थर्टी फर्स्ट मई को भी करना है। तो अगर आप ये वीडियो अभी नहीं देखेंगे तो स्ट्रेटजी बनाने में लेट हो जाएंगे और जो प्रॉफिट आपको मिल सकता था वो प्रॉफिट कम मिलेगा या फिर आप अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे। और यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान रखना है, जो स्ट्रेटजी हम बनाएंगे ये ओवरऑल एक स्ट्रेटजी नहीं बनेगा, क्योंकि यहाँ पे आपका तीन सिनारियो जनरेट हो सकता है। सबसे पहला सिनारियो जो मार्केट उम्मीद कर रहा है बीजेपी को 300 से 350-60 के रेंज में सीट आ जाए। दूसरा सिनारियो कि बीजेपी को 270 से कम सीट आए तो इसमें मार्केट को आपका शॉक लगेगा और मार्केट बहुत ही ज़्यादा नीचे गिरेगा। तीसरा सिनारियो कि बीजेपी को 400 से ज़्यादा सीट आ जाए तो मार्केट सरप्राइज होगा और बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव वे में रिएक्ट करेगा। तो तीनों सिनारियो में अलग-अलग स्ट्रेटजी तैयार करना होगा। तो चलिए बेस्ड ऑन सिनारियो हम स्ट्रेटजी तैयार करते हैं। जो तीन मैंने सिचुएशन आपको बताया था वो तीनों सिचुएशन यहाँ पे तैयार है। सबसे पहला सिचुएशन जिसके चांसेस बहुत कम है, अगर बीजेपी को 270 से कम सीट आता है तो मार्केट यहाँ पे आपका क्रैश करेगा। लिटरली यहाँ पे मार्केट आपका क्रैश करेगा और मार्केट में आपका एक जबरदस्त गिरावट देखने को मिलेगा। और इस गिरावट का मार्केट कहाँ तक गिर सकता है तो इसका आइडिया आप विक्स से लगा सकते हैं। सबसे पहले विक्स अभी आपका 23 से 25 के बीच में है, तो ये हमें आइडिया देता है विक्स कि नेक्स्ट वन ईयर में मार्केट आपका 23 से 25% ऊपर या नीचे जा सकता है। तो ये मार्केट के लिए शॉक होगा और मार्केट अगर क्रैश करता है तो लगभग आपका 20 से 25% गिरावट दिखाएगा। यानी अगर हम पॉइंट वाइज देखें तो लगभग आपका 2000 पॉइंट का गिरावट ऑन अ ईयरली बेसिस आ सकता है अगर बीजेपी का सरकार नहीं आता है तो। That means to इस केस में ऑन ईयरली बेसिस मार्केट आपका 18,000 से लेके 20,000 के रेंज में आपका आ सकता है। इस रेंज तक मार्केट में गिरावट आ सकता है। ये मैं ईयरली बेसिस पे बात कर रहा हूँ। और जो हमें स्ट्रेटजी बनाना है वो मार्केट टिल 6 जून को कहाँ तक आ सकता है वो हम आइडेंटिफाई करेंगे और उसके बेसिस पे हम स्ट्रेटजी बनाएंगे। तो टिल 6 जून तक मार्केट में कहाँ तक गिरावट आ सकता है, तो यहाँ पे अगर हम 6 जून की बात करें तो मार्केट में आपका, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 6 जून जिससे समझ में आ जाए, 21,500 से लेके 800 के लेवल तक आपका निफ्टी आ सकता है 6 जून तक जबरदस्त गिरावट के कारण। अब दूसरा सिनारियो, अगर बीजेपी को 300 से 360 सीट आता है, जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा है, ऑलमोस्ट आपका 70% चांसेस हैं कि यही के आसपास रिजल्ट रहने वाला है, तो इस टाइम पे हमें क्या करना है? तो सबसे पहले यहाँ पे मार्केट का जो डायरेक्शन रहेगा वो अपसाइड रहेगा, लेकिन ये जो अपसाइड रहेगा वो काफ़ी लिमिटेड अपसाइड रहेगा और इसका इम्पैक्ट ईयरली बेसिस पे हमें देखने को नहीं मिलेगा, तो इसलिए ईयरली बेसिस पे हम बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे हम बात करें टिल सिक्स ऑफ जून को, क्योंकि मार्केट इसको लेके ऑलरेडी डिस्काउंटेड है। तो यहाँ पे हम सीधे टिल सिक्स जून की बात कर रहे हैं। तो सिक्स जून तक इसके कारण से निफ्टी जो अपसाइड मूव दिखाएगा वो 23,500 के लेवल तक मिनिमम जा सकता है, इससे ऊपर भी जा सकता है, लेकिन यहां तक जाने के पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा हैं। अब हम आते हैं तीसरे सिचुएशन में, अगर एनी हाउ बीजेपी को 400 से ज़्यादा सीट आ जाते हैं या फिर एनडीए को भी 400 से ज़्यादा सीट आ जाता है, तो मार्केट यहाँ पे आपका लिटरली ब्लास्ट करेगा, यानी बहुत तेजी से ऊपर जाएगा और इसका इम्पैक्ट हमें ईयरली बेसिस पे भी देखने को मिलेगा। और ईयरली बेसिस पे फिर हम विक्स की बात कर लेते हैं, क्योंकि अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो ईयरली बेसिस पे 23 से 25% के करीब मार्केट ऊपर जा सकता है अगर हम विक्स की बात माने तो। और इसके कारण से मार्केट का जो एक रेंज रहेगा वो आपका 26,000 से लेके 28,000 के रेंज में आपका निफ्टी देखने को मिल सकता है नेक्स्ट वन ईयर में। लेकिन हमें स्ट्रेटजी बनाना है 6 जून तक के लिए, तो 6 जून को हमें क्या करना है, यानी मार्केट कहाँ तक जा सकता है वो यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो 6 जून तक अगर हम बात करें 23,500 से लेके 24,000 के रेंज में आपका निफ्टी देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब हम फाइनली देखते हैं कि इन तीन सिचुएशन में जो भी कुछ होता है उसके बेसिस पे हमें स्ट्रेटजी क्या तैयार करना वो हमें पता होना चाहिए, और वो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूं। इसलिए इस वीडियो को आपको मिस नहीं करना और इस तरह के डिटेल इंफॉर्मेशन रिजल्ट के दिन हमें क्या करना आपको कोई नहीं बताएगा। इसलिए अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि इस तरह के इंफॉर्मेटिव कंटेंट आपको रेगुलरली मिलते रहेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम स्ट्रेटजी पे फोकस करते हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ ताकि लिखने के लिए हमारे पास थोड़ा सा जगह मिल जाए। तो सबसे पहले लाइन को मैं एक्सटेंड कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो कि हम किस चीज़ के ऊपर बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो मोस्ट पॉसिबल सिनारियो है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं।
तो सबसे पहला और सबसे सिंपल स्ट्रेटजी जो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं आप यहाँ पे क्लियरली कॉल ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं। लेकिन अब सवाल उठता है कि हम कौन से स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस बाई करें। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि आपको ब्रेक इवन पॉइंट का कैलकुलेशंस कैसे करना है, और ये इसलिए डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि यहाँ पे वो चीज़ काम आएगा। तो हमें उस स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस बाई करना है जो कि हमें 23,200 के करीब ब्रेक इवन पॉइंट दे, यानी अगर मार्केट 23,200 के ऊपर क्लोजिंग देता है टिल सिक्स्थ ऑफ जून तक, तो हमें ये प्रॉफिट दे दे, वैसा स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करना है। चाहे इसके लिए आपको 22,800 या फिर 22,900 जो भी स्ट्राइक प्राइस आपके लिए सूटेबल बैठता है उसका आप सिलेक्शन कर सकते हैं। तो पहला स्ट्रेटजी आपका ये हो गया, ये तो हो गया नेक्स्ट स्ट्रेटजी। लेकिन अगर आप इसी में हेज करना चाहते हैं, थोड़ा और सेफ्टी लेना चाहते हैं, तो आप एक और स्ट्रेटजी के लिए जा सकते हैं। वो स्ट्रेटजी क्या होगा, ये होगा आपका दूसरा। यहां पे भी सबसे पहला काम हम करेंगे कॉल ऑप्शंस को बाई करेंगे। अब आप बोलेंगे कि ये तो ऊपर वाला ही कर दिया, डिफरेंस क्या? डिफरेंस है। यहां पे हम क्या करेंगे, एक पुट ऑप्शंस को भी बाई करेंगे। तो बोलोगे इसमें हमें प्रॉफिट क्या मिलेगा, कॉल भी बाई करें, पुट ऑप्शंस भी बाई कर रहे हैं। तो सबसे पहले पूरी बातों को खत्म होने दीजिए। कॉल ऑप्शंस हम बाई करेंगे जिसका प्रीमियम हाई हो, यानी जिसका प्रीमियम ज्यादा हो, और पुट ऑप्शंस हम बाई करेंगे उसका जिसका प्रीमियम आपका लो हो, यानी दोनों के बीच में मिनिमम डिफरेंस आपका 50 पॉइंट का हो, और जितना ज़्यादा डिफरेंस रहेगा उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा अगर मार्केट आपका ऊपर जाता है तो। तो ये स्ट्रेटजी हमें इंप्लीमेंट कब करना है, ध्यान रखना है, ये स्ट्रेटजी जो आपको इंप्लीमेंट करना है थर्टी फर्स्ट मई को इंप्लीमेंट करना है, यानी ये आपका लास्ट ट्रेडिंग सेशंस रहेगा बिफोर एग्जिट पोल, क्योंकि ये आपका फ्राइडे रहेगा और सीधे मार्केट आपका ओपन होगा मंडे को थर्ड ऑफ जून को, और फर्स्ट ऑफ जून को लास्ट फेज का इलेक्शन है जो कि आपका सैटरडे, तो उसी दिन आपका एग्जिट पोल भी आ जाएगा और एग्जिट पोल का पूरा कंप्लीट एनालिसिस आपका संडे तक आ जाएगा। तो मंडे को मार्केट रिएक्ट करेगा बेस्ड ऑन एग्जिट पोल और ट्यूसडे को मार्केट रिएक्ट करेगा बेस्ड ऑन रियल डेटा। तो दोनों दिन मार्केट वॉलेटिलिटी रहेगा, इसलिए ये स्ट्रेटजी का इंप्लीमेंटेशन एनी how thirty first मई को करना ही करना है। तो यहाँ पे अब हमारे पास दो सिचुएशन और बच गए। इन दोनों सिचुएशन पे काम कब करना, जब मार्केट में आपका एग्जिट पोल आ जाएगा तभी इन दोनों सिचुएशन पे हमें काम करना है, ठीक है। और ये एग्जिट पोल आएगा कब, ये डेट भी आपको पता होना चाहिए। ये एग्जिट पोल आपका सैटरडे यानी फर्स्ट ऑफ जून को आ जाएगा। तो उसके बाद नेक्स्ट डे जो मार्केट ओपन होगा वो थर्ड ऑफ जून मंडे को ओपन होगा। तो ये स्ट्रेटजी हमें मंडे को इंप्लीमेंट करना है, क्लियर है। ये स्ट्रेटजी हमें कब इंप्लीमेंट करना है।
अब इसमें हमें काम क्या करना है, सबसे पहले अगर बीजेपी को पूर्ण बहुमत नहीं आता है, 270 से कम सीट आता है, और ये अगर आपका मैक्सिमम एग्जिट पोल दिखा रहा है, एक दो एग्जिट पोल दिखाता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, मैक्सिमम एग्जिट पोल 70% एग्जिट पोल अगर दिखाता है कि बीजेपी को 270 से कम सीट आ रहा है, तो आपको क्या करना है, ये स्ट्रेटजी तो आपने पहले इंप्लीमेंट कर लिया, इसमें से ये पुट ऑप्शंस बाय करने वाला ट्रेड ओपन रखना, बाकी सारे ट्रेड को आपको क्लोज कर देना, यानी यहाँ पे हमें पुट ऑप्शंस बाय करना है। अगर आप इसको और ज़्यादा सेफ करना चाहते हैं तो क्या करना है, यहाँ पे आपको कॉल ऑप्शंस को भी बाय कर लेना, लेकिन फिर वही काम करना है, पुट ऑप्शंस बाय करना जिसका प्रीमियम आपका ज़्यादा हो और कॉल ऑप्शंस बाय करना है जिसका प्रीमियम कम हो। तो यहाँ पे सेफ्टी के लिए ये थोड़ा सा हमारा हेज साइड वाला ट्रेड बन जाएगा। अब हम आते हैं ये सिनारियो, तो अगर एनी हाउ बीजेपी या फिर एनडीए किसी को भी 400 से ज़्यादा सीट आ जाते हैं तो मार्केट आपका ब्लास्ट करेगा, और ऐसे में आपको क्या करना है, एटीएम का कॉल ऑप्शंस बाय कर लेना है, जिस भी प्राइस पे आपको थर्ड ऑफ जून को मार्केट दिखेगा, क्योंकि अल्टीमेटली मार्केट आपका ब्लास्ट करेगा। और यहाँ पे आप चाहो तो जो ईयरली आपका ऑप्शन चेन होता है उसके भी कॉल ऑप्शंस को आप बाई कर सकते हो, ये भी आपको बेनिफिट देगा। चाहो तो आप फ्यूचर बाई कर सकते हो या फिर निफ्टी बीज को भी बाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दोनों सेंटिमेंट आपका पॉजिटिव होगा अगर 400 से ज़्यादा एनडीए को या फिर बीजेपी किसी को भी सीट आ जाते हैं तो। सो उम्मीद करते हैं कि आपको पूरा सिनारियो समझ में आ गया होगा कि कब क्या करना है, काफ़ी सिंपल है। अगर अभी भी आपको कुछ डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। तो इसको मैं छोटा कर देता हूं, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जिससे आपको कब क्या इंप्लीमेंटेशन करना है सब कुछ आपको क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। तो अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट आप आसानी से ले सकते हैं। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंफॉर्मेटिव कंटेंट के साथ। जय हिंद।